अध्याय बारह। Aantrik Marg. अगर हमें अपने घर के अंदर जाना हो तो सबसे पहले घर के दरवाजे की तलाश करनी पड़ती है। निज घर का वह दरवाजा आंखों के पीछे तीसरी आंख, एक आंख या तीसरा तिल है। उसी को खोलने के लिए हम उसको खटखटाते हैं, यानी बार-बार सिमरन और ध्यान के द्वारा अपने फैले हुए ख्याल को आंखों के पीछे इकट्ठा करते हैं। जब बार-बार खटखटाने से यानी सिमरन और ध्यान से हमारा ख्याल इकट्ठा हो जाता है, तब उस घर का दरवाजा खुल जाता है। फिर हमें घर जाने का रास्ता मिलता है। जब हम अपने ख्याल को वहां जाकर शब्द के साथ जोड़ते हैं तो शब्द का मार्ग खुल जाता है। उसके द्वारा हम वापस जाकर परमात्मा से मिलाप कर सकते हैं। तुलसी साहब समझाते हैं, कुदरती काबे की तू मेहराब में सुन गौर से, आ रही धुर से सदा तेरे बुलाने के लिए। मुसलमानों का ख्याल है कि हज यानी काबे की यात्रा करने से हम नजात प्राप्त कर सकते हैं। तुलसी साहब फरमाते हैं कि जो असली काबा है वो हमारा शरीर है। पैरों के तलवों से हमारा हज शुरू होता है और सिर की चोटी पर जाकर खत्म होता है। इस हज की दो मंजिलें हैं, एक आंखों तक और दूसरी आंखों से ऊपर। मौलवी हमेशा मेहराब के अंदर खड़ा होकर बांग देता है। हमारे माथे की बनावट भी मेहराब की तरह है। जो मालिक की दरगाह की तरफ से कुदरती कलमा आ रहा है वो इस मेहराब यानी माथे के अंदर आ रहा है। जब हम उस आवाज या कलमे को पकड़ते हैं तो हम उसके पीछे पीछे चलकर अपनी मंजिले मकसूद पर पहुंच जाते हैं जहां से ये आवाज आ रही है। गुरु अमरदास जी फरमाते हैं, इस काया अंदर वसत असंखा, गुरमुख साच मिले ता वेखा, नौ दरवाजे दसवें मुक्ता, अणहद सबद वजावणिया। हमारा ये शरीर सिर्फ हड्डियों और मांस का ही बना हुआ नहीं है और ना सिर्फ पांच छह फुट लंबा मिट्टी का पुतला ही है। परमात्मा ने इसके अंदर बेशुमार खजाने ही नहीं रखे हुए हैं, बल्कि वो परमात्मा खुद भी इसके अंदर बैठा हुआ है। जब तक कोई सच्चा गुरमुख नहीं मिलता तब तक हम शरीर में उस परमात्मा को देखने और अंदर खोज करने के तरीके का पता नहीं लगा सकते। आप समझाते हैं कि शरीर के दो हिस्से हैं, एक आंखों से नीचे और दूसरा आंखों से ऊपर। आंखों के नीचे नौ द्वारों में सिर्फ इंद्रियों के भोग और विषय विकारों के स्वाद हैं।
जब तक हमारा ख्याल आँखों से नीचे नीचे है, हम मुक्ति प्राप्त नहीं कर सकते। गुरु के उपदेश द्वारा ख्याल को शरीर से समेटकर आँखों के पीछे और बीच में एकाग्र करना ही मुक्ति के दरवाजे पर पहुँचना है। अनहद शब्द वहाँ दिन रात धुनकारें दे रहा है। गुरु अमरदास जी फरमाते हैं, गुर सबद मिले से विछुड़े नाही, सहजे सच समावणया। जब हम गुरुमुखों के ज़रिए शब्द को पकड़ लेते हैं तो फिर शब्द हमें छोड़ता नहीं, अपने साथ लेकर परमात्मा में ही समा जाता है। हमें उस शब्द के ज़रिए अपने अंदर अपने घर का रुख कायम करना है और शब्द के प्रकाश के ज़रिए अपने घर का रास्ता देखना है। हमारी आत्मा की जो देखने की शक्ति है, उसे महात्मा निरत कहते हैं और जो सुनने की शक्ति है, उसे सुरत कहते हैं। सुरत के द्वारा शब्द की आवाज़ को सुनना है और निरत के द्वारा उसके प्रकाश को देखना है। मिसाल के तौर पर अगर हम अपने घर से शाम को सैर करते हुए कहीं दूर निकल जाते हैं, रात का अंधेरा सिर पर छा जाता है, हाथ को हाथ नहीं सूझता, अपने घर के रास्ते का कुछ पता नहीं चलता और न घर के रुख का ही कुछ अंदाज़ा रहता है, तब हम वापस अपने घर पहुँचने के लिए उस अंधेरे में चुपचाप खड़े होकर बड़े गौर से किसी न किसी आवाज़ को सुनने की कोशिश करते हैं जो हमारे घर की तरफ़ से आ रही हो। किसी रेडियो की आवाज़ हो या कुत्ता भौंकता हो या ऐसी ही कोई और आवाज़ आती हुई सुनाई दे तो हम उस आवाज़ को सुनकर अपने घर का रुख कायम कर लेते हैं कि हमारा घर आगे की तरफ़ है या पीछे की तरफ़ है, दाईं तरफ़ है या बाईं तरफ़। रुख का पता चल जाता है, लेकिन रास्ते में अंधेरा है, ऊँची नीची ज़मीन है, पानी या झाड़ियाँ वगैरह हैं। इसलिए अगर हमारे हाथ में कोई टॉर्च या लालटेन हो तो हम उसके प्रकाश के द्वारा ऊँची नीची ज़मीन देखते हुए, कांटों, झाड़ियों वगैरह से बचते हुए अपना रास्ता ढूंढकर सही सलामत वापस अपने घर पहुँच जाते हैं। इसी प्रकार महात्मा उपदेश देते हैं कि हम जो निज घर या परमेश्वर की दरगाह से भूले हुए हैं, परमात्मा ने हमें घर वापस ले जाने के लिए हमारे हर एक के अंदर वो आवाज़ भी रखी है और वो रोशनी भी रखी है। हमें उस आवाज़ को सुनकर अपने घर का रुख कायम करना है और रोशनी के ज़रिए अपना रूहानी सफ़र तय करना है। कबीर साहब भी उसकी तरफ़ इशारा करते हैं।
दीपक देखा गैब का, बिन बाती बिन तेल। वह अगम की जोत हमारे सबके अंदर बगैर बत्ती और तेल के जल रही है। पलटू साहब भी अपना यही अनुभव समझाते हैं। उल्टा कुआ गगन में, तिसमें जरै चिराग, तिसमें जरै चिराग, बिना रोगन बिन बाती, छह ऋतु बारह मास रहत जरतै दिन राती। हमारे सिर के ऊपर के हिस्से को आप उल्टा कुआँ कहकर बयान करते हैं। कुएँ का मुँह ऊपर और पैंदा नीचे होता है। हमारे सिर का पैंदा ऊपर और मुँह नीचे की तरफ़ है, यानी उसकी बनावट कुएँ से उल्टी है। आप फरमाते हैं कि जब हम नौ द्वारों से ख्याल को निकाल कर आँखों के पीछे इकट्ठा करेंगे तो हम उस उल्टे कुएँ के अंदर आ जाएँगे। उस जगह हर एक के अंदर एक जोत जल रही है। उस जोत को जलाने के लिए न तो किसी बत्ती की ज़रूरत है और न ही किसी तेल की। बाहर हम जितनी जोतें जलाते हैं, उनको बत्ती और तेल की ज़रूरत होती है। अगर बत्ती खत्म हो जाए या तेल समाप्त हो जाए तो वे बुझ जाती हैं। लेकिन जिस जोत का पलटू साहब ज़िक्र करते हैं, वो जोत 24 घंटे हमारे सबके अंदर जल रही है। साल की छह ऋतुएँ होती हैं और बारह महीने। वह जोत हर ऋतु, हर महीने और हर वक्त हर मनुष्य के अंदर जल रही है। स्वामी जी महाराज फरमाते हैं, बसो तुम आए नैनन में, सिमट कर एक यह होना, दुई यह दूर हो जावे, दृष्टि जोत में धरना। अगर हम अपनी तवज्जो नौ द्वारों से समेटकर आँखों के पीछे इकट्ठी कर लें तो हम द्वैत से निकलकर एकता में आ जाते हैं और उस जोत के दर्शन करने के काबिल हो जाते हैं। जब तक हमारी तवज्जो या ध्यान दोनों आँखों के द्वारा बाहर की ओर फैल रहा है, हम द्वैत में फंसे हुए हैं। जब ख्याल को समेटकर आँखों के पीछे इकट्ठा करते हैं तो हम एकता में आ जाते हैं। फिर हमें इस नुक्ते पर उस जोत के दर्शन होते हैं। हज़रत ईसा ने बाइबल में इसी का ज़िक्र किया है, आँख शरीर का उजाला है, इसलिए अगर तू एक आँख वाला हो जाए तो तेरा सारा शरीर प्रकाश से भर जाएगा। भाव है कि अगर तुम अंदर की आँख खोल लो और अपने ख्याल को तीसरे तिल पर एकाग्र कर लो तो तुम्हारा सारा शरीर प्रकाश से भर जाएगा। गुरु नानक साहब भी यही उपदेश देते हैं, अंतर जोत निरंतर बाणी, साचे साहिब स्यो लिवलाई। हर एक मनुष्य के अंदर वह जोत जल रही है। उस जोत के अंदर से एक बहुत मीठी और सुरीली आवाज निकल रही है, जो उस जोत के दर्शन करता है और उस वाणी की सुरीली आवाज को सुनता है, उसका दुनिया से मोह या प्यार निकल जाता है और मालिक से प्यार पैदा हो जाता है। हम सबको मालूम है कि जितने हमारे धार्मिक स्थान हैं, क्या गुरुद्वारा, क्या मस्जिद, क्या मंदिर, क्या गिरजा, सबके अंदर हम जोत जलाते हैं और घंटे या शंख जैसी आवाज पैदा करते हैं। किसी गिरजे में चले जाएं, वहां मोमबत्तियां जलाई जाती हैं और सबसे ऊपर घंटा लटका रहता है जो प्रार्थना आदि शुरू होने से पहले बजाया जाता है। इसी तरह बौद्ध मंदिरों में भी हमेशा जोत जलती रहती है, जिसे वे अखंड जोत कहते हैं और जिसे कभी बुझने नहीं देते। लेकिन जिस अखंड जोत की ओर महात्मा बुद्ध ने इशारा किया है, वह तो हम सबके अंदर है। उनके मंदिरों में बिगुल वगैरह भी बजाए जाते हैं। जैनियों और हिंदुओं के मंदिरों में भी जोत जलाई जाती है और घंटे बजाए जाते हैं। इसी तरह गुरुद्वारे में आरती के समय जोत जलाई जाती है, घंटे, शंख, नगाड़े बजाए जाते हैं। मुसलमान भी मज़ारों पर रात को चिराग जलाते हैं। मौलवी ऊंची ऊंची आवाज में बांग देता है, नक्कारा बजाता है। हमने कभी ये विचार नहीं किया होगा कि हर एक धार्मिक स्थान पर जोत क्यों जलाई जाती है, घंटा क्यों बजाया जाता है। असल में ऋषि मुनियों, संत महात्माओं, पीर पैगंबरों ने समझाया था कि हमारा शरीर ही सबसे बड़ा और असली गुरुद्वारा, मंदिर, मस्जिद या गिरजा है और इस शरीर के अंदर जोत जल रही है और शब्द की आवाज हो रही है, जो शुरू शुरू में घंटे और शंख जैसी सुनाई देती है। लेकिन हम दुनिया के जीव ऐसे मालिक के भक्तों और प्यारों के जाने के बाद उनकी असली शिक्षा को भूल गए और बहिर्मुखी हो गए। अंदर उस शब्द की आवाज को सुनकर और प्रकाश को देखकर हमारा मन बिंध जाता है, वश में आ जाता है और वापस अपने ठिकाने पर पहुंच जाता है। आत्मा और मन की गांठ खुल जाती है। उस हालत में हम अपने आप को पहचानने के काबिल बन जाते हैं, परमात्मा से मिलाप के काबिल बन जाते हैं। गुरु अमरदास जी समझाते हैं, गुर ज्ञान अंजन सच नेत्री पाया, अंतर चानन अज्ञान अंधेर गवाया, ज्योति जोत मिली मन मान्या, हर दर शोभा पावणिया।
जब हम गुरुमुखों की बताई हुई युक्ति के अनुसार आँखों में शब्द रूपी सुरमा डालते हैं तो अज्ञानता का अंधेरा हमारे रास्ते से दूर हो जाता है तथा परमात्मा का नूर और प्रकाश नजर आना शुरू हो जाता है। हिंदुस्तान में ये आम रिवाज है कि किसी को दिखाई कम देता है तो उसे सुरमे का प्रयोग करने की सलाह दी जाती है। आम धारणा है कि सुरमा डालने से नजर ठीक हो जाती है और अच्छी तरह दिखाई देना शुरू हो जाता है। गुरु अमरदास जी ये मिसाल देकर समझाते हैं कि हम दुनिया के जीव आँखों के होते हुए भी अंधे बने हुए हैं, हमें अपने अंदर कुछ भी नजर नहीं आता। जब हम शब्द रूपी सुरमे का प्रयोग करते हैं, यानी अपने ख्याल को अंदर समेटकर शब्द के साथ जोड़ते हैं, तो हमारा अज्ञानता का अंधेरा दूर हो जाता है और हमें अपने अंदर प्रकाश दिखाई देने लगता है, जिसे देखकर हमारा मन मान जाता है, यानी वश में आ जाता है। फिर ये मन जो इंद्रियों के भोगों का गुलाम बना बैठा था, उस प्रकाश में लीन हो जाता है और शब्द की आवाज को सुनकर और पकड़कर अपने असली ठिकाने त्रिकुटी में पहुँच जाता है। तब कहीं हमारी आत्मा मन के पंजे से आजाद होकर परमात्मा में लीन होती है, यानी हमारी ज्योति अर्थात आत्मा उस परम ज्योति अर्थात परमात्मा में मिलती है और हमारी आत्मा मालिक की दरगाह में जाकर असली इज्जत और शोभा प्राप्त करती है। हजरत ईसा भी बाइबल में कहते हैं, मैं इस जगत में न्याय के लिए आया हूँ, ताकि जो नहीं देखते वे देखें और जो देखते हैं वे अंधे हो जाएँ। यानी मैं इस दुनिया में इसलिए आया हूँ कि जो लोग आँखें होने के बावजूद अंधे हैं और उस मालिक को नहीं देखते, मैं उनको इस दुनिया की शक्लों और पदार्थों की ओर से अंधा कर दूँ और मालिक की ओर से आँखों वाला कर दूँ। गुरु अमरदास जी यही समझाते हैं, जिन अंतर सबद आप पछाणे गतमित तिन ही पाई। जो अंदर उस शब्द को पकड़कर अपने आप को पहचानने के काबिल बनते हैं, असली गति और मालिक से मिलने का सौभाग्य उन्हीं को प्राप्त होता है। आप फरमाते हैं, सबदै साध जाणे ता आप पछाणे। शब्द या नाम की लज्जत प्राप्त करके ही हम अपने आप को पहचानने के काबिल बनते हैं। हम अपने आप को तब पहचानते हैं जब हमारी आत्मा के ऊपर से सब गंदे गंदे गिलाफ उतर जाते हैं। इसलिए महात्मा हमें मुक्ति प्राप्त करने का सिर्फ यही साधन समझाते हैं कि हम अपने ख्याल को अंदर शब्द या नाम के साथ जोड़ें।
गुरु नानक साहब एक और स्थान पर फरमाते हैं, सबद मरै सो मर रहे, फिर मरे ना दूजी वार। स्वामी जी महाराज समझाते हैं, नाम के रंग में रंग जा, मिले तो ही धाम निज अपना। ग्रंथ पोथियों, वेद शास्त्रों में महात्मा उस नाम या शब्द की महिमा लिखते हैं। उनको पढ़ने से हमें समझ आ जाती है कि हमें नाम की कमाई क्यों करनी है और किस तरह करनी है। लेकिन ग्रंथ पोथियों में वो नाम नहीं है, सिर्फ नाम की महिमा है और उसको हासिल करने का तरीका है। उनके पढ़ने में मुक्ति नहीं है, जो पढ़ते हैं उस पर अमल करने में मुक्ति है। जिस तरह डॉक्टर की किताबों में नुस्खे या बीमारियों का इलाज करने के तरीके लिखे हुए हैं, लेकिन किताबों में दवाइयां नहीं हैं। कोई बीमार सारा दिन डॉक्टरी की किताब पढ़ने से तंदुरुस्त नहीं हो सकता, बल्कि जो कुछ उस किताब में लिखा है उसके मुताबिक दवा का इस्तेमाल करके ही ठीक हो सकता है। दवा अपने आप में कोई और चीज है और किताबों में दवा का जिक्र कुछ और है। इसी प्रकार अगर कोई सारा दिन खाना बनाने की किताबें पढ़ता रहे, जिनमें तरह-तरह के पकवान बनाने के तरीके लिखे हुए हैं, तो उनको पढ़ने से उसे न तो खाने का स्वाद आ सकता है और न पेट ही भर सकता है। जब वो किताब के अनुसार खाना बनाकर खा लेता है तो पेट भी भर जाता है और स्वाद भी आ जाता है। इसी तरह अगर किसी को रेल से सफर करना है तो पहले टाइम टेबल या गाइड बुक को अच्छी तरह पढ़ा जाता है। उससे पता चलता है कि रेल की यात्रा कितनी लंबी है, कौन-कौन से स्टेशन रास्ते में आएंगे, कितना किराया लगेगा और कितने बजे गाड़ी स्टेशन से रवाना होगी। लेकिन उस टाइम टेबल को सिर्फ पढ़ने से ही हम अपनी मंजिले मकसूद पर नहीं पहुंच जाते। जब स्टेशन पर जाकर टाइम टेबल के अनुसार टिकट लेकर गाड़ी पर सवार हो जाते हैं, तभी हम मंजिले मकसूद यानी लक्ष्य पर पहुंच सकते हैं। इस नुक्ते और स्थान पर आकर आज आम दुनिया भूली बैठी है। हम अपने ग्रंथ पोथियों, वेद शास्त्रों के पढ़ने पढ़ाने को ही मुक्ति का साधन समझ लेते हैं। अक्सर तो हम खुद भी नहीं पढ़ते, बल्कि कोई पंडित या ज्ञानी हमारे घर में पढ़ता रहता है और हम दुनिया के कामकाज में डूबे रहते हैं और मन में सोचते हैं कि हम कितना लाभ उठा रहे हैं, कितना पुण्य कमा रहे हैं।
अगर खुद बैठकर पढ़ें या सुनें तो उन महात्माओं के वचन हमारे कानों में पड़ें, हमें अपनी कमजोरियों और कमियों का पता चले और फिर उनको दूर करने का मन में शौक पैदा हो, तरीके और साधन का पता चले, तब तो उस पढ़ने पढ़ाने का भी फायदा हो। हमने तो उसे सिर्फ एक रीति रिवाज बनाया हुआ है कि शायद उस पंडित के पढ़ने से ही हम मुक्ति प्राप्त कर लेंगे। महात्मा हमारे ख्याल को इन भ्रमों में से निकालते हैं। स्वामी जी महाराज फरमाते हैं, वेद शास्त्र स्मृत और पुराना, पढ़ पढ़ सब पंडित हारा, बिना सतगुरु और बिना शब्द सुरत कोई न उतरे भौ पारा। इसी प्रकार गुरु नानक साहब उपदेश देते हैं, पढ़िए जेते बरस बरस, पढ़िए जेते मास, पढ़िए जेती आरजा, पढ़िए जेते सास, नानक लेखै एक गल और होमै चखना चाक। चाहे हम सारा दिन पढ़ते रहें, सारा महीना पढ़ते रहें, सारा साल, सारी जिंदगी और सांस सांस पढ़ते रहें, तो भी सिर्फ एक ही चीज हमारे हिसाब में लिखी जाएगी कि हमारी सुरत उस शब्द या नाम को पकड़ती है या नहीं। अगर नहीं तो हमारा सब पढ़ना पढ़ाना फुजूल है। यही तुलसी साहब अपनी वाणी में फरमाते हैं, चार अठारह नौ पढ़े, शट पढ़ी खोया मूल, सुरत शब्द चीन्हे बिना ज्यों पंछी चंडूल। चाहे कोई चारों वेद, अठारह पुराण, नौ व्याकरण और छह शास्त्र भी पढ़ ले, लेकिन अगर उसने सुरत शब्द का ज्ञान प्राप्त नहीं किया तो उसकी हालत चंडूल पक्षी जैसी है, जिसके लिए कहा जाता है कि जैसी बोली वो सुनता है उसी की नकल कर लेता है। कबीर साहब का कथन है, पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ, पंडित हुआ न कोय, एक है अक्षर प्रेम का, पढ़े सो पंडित होए। साईं बुल्ले शाह भी यही उपदेश देते हैं, इल्मों बस करी ओ यार, इक्को अलफ तेरे दरकार, बहुता इल्म अजाजील ने पढ़िया, चुग्गा चाहा उसे दा सड़िया। बाइबल में हजरत ईसा भी यही कहते हैं, हे पिता, लोक परलोक के स्वामी, मैं तेरा शुक्रिया करता हूं कि तूने इन बातों को ज्ञानियों और बुद्धिमानों से छिपाकर रखा और बालकों पर प्रकट किया है। आपके कहने का मतलब है कि हे मालिक, मैं तेरा शुक्रिया करता हूं कि तूने इस गूढ़ रहस्य को सांसारिक और तर्क बुद्धि वाले लोगों से परे रखा है और केवल उन्हीं पर प्रकट किया है जो बच्चों के समान भोले और निष्कपट हैं। हम ग्रंथ पोथियों, वेद शास्त्रों को पढ़कर वाचक ज्ञानी बन जाते हैं, वाद विवाद करने की आदत पैदा हो जाती है। अपने आप को बड़े गुणी ज्ञानी, आलिम फाजिल समझना शुरू कर देते हैं और दूसरों को नासमझ और अज्ञानी मानने लग जाते हैं। मन में हौमे, घमंड और अहंकार आ जाता है। जबकि मालिक की भक्ति के मार्ग पर तो पढ़ लिख कर भी बच्चों के समान भोला बनना पड़ता है। ग्रंथ पोथियां और वेद शास्त्र क्या हैं? गुरु साहिबान, ऋषि मुनियों, पीर पैगंबरों ने मेहनत की और मालिक से मिलाप किया। जो कुछ नजारे उन्होंने अंदर देखे और जो रुकावटें उन्होंने अंदर महसूस की और देखी, उन्होंने हमारे फायदे के लिए इन धर्म पुस्तकों में उनका जिक्र कर दिया। ये पवित्र पुस्तकें उन महात्माओं के निजी अनुभवों का रिकॉर्ड हैं। हमें उनके पढ़ने से वे अनुभव नहीं हो सकते जब तक जो कुछ हम पढ़ते हैं उसके अनुसार अपने अंदर खोज और जांच पड़ताल नहीं करते, उसके पढ़ने का कोई फायदा नहीं। ये खोज और तहकीकात करने का तरीका सिर्फ शब्द या नाम की कमाई है। वो नाम कहीं बाहर नहीं है, हमारे शरीर के अंदर है और हमारे लिए ही परमात्मा ने हमारे अंदर रखा है। लेकिन उसकी खोज किस तरह करनी है, इसके भेद या तरीके का हमें संतों से ही पता चलता है। गुरु अर्जुन देव जी समझाते हैं, अनहद बाणी पूंजी संतन हथ राखी कुंजी। गुरु अमरदास जी का कथन है, सतगुर हथ कुंजी होरत दर खुल्लै नाही, गुर पूरे पाग मिलावणिया।